हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों आज का अपना टॉपिक रहेगा इसमें मौर्य काल, और मौर्य काल से संबंधित दोस्तों टॉप 50 प्रश्न मैं आपके सामने लेके आया हूं। ये वो प्रश्न है जो विभिन्न एग्जामों में जो प्रश्न बार-बार में पूछे जाते हैं, ये वो प्रश्न है। दोस्तों अगर आपने इस इन 50 प्रश्नों को अगर आपने देख लिया है तो आपका मौर्य साम्राज्य है वो कंप्लीट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, मौर्य साम्राज्य के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि मौर्य साम्राज्य का जो पहला शासक था वो था चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, और अंतिम शासक कौन था? तो अंतिम शासक था दोस्तों बृहद्रथ। ठीक है, बृहद्रथ ये था अंतिम शासक मौर्य साम्राज्य का। ठीक है, प्रथम शासक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य, और अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ। ठीक है, और बृहद्रथ की दोस्तों जो हत्या है वो पुष्यमित्र शुंग के द्वारा की गई थी, जो बृहद्रथ का सेनापति था। ठीक है, इतना आपको याद रखना है कि पहला कौन सा था? चंद्रगुप्त मौर्य, और अंतिम कौन सा था? बृहद्रथ। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, फिर बेल आइकन को दबाएं और फिर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। ठीक है, तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज का अपना इसमें पहला प्रश्न है, देखो इंडिका नामक पुस्तक किस लेखक द्वारा लिखी गई? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे पुस्तक का नाम दे रखा है इंडिका, ठीक है, और इंडिका पुस्तक के लेखक के बारे में पूछा गया है, तो उस लेखक का नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों मेगस्थनीज। ठीक है, और मेगस्थनीज है ये कौन था? तो मेगस्थनीज है ये दोस्तों जो सेल्यूकस था, ठीक है, सेल्यूकस निकेटर। ठीक है, तो सेल्यूकस निकेटर ने मेगस्थनीज को अपना राजदूत बनाकर चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। किसने? तो याद रखना सेल्यूकस ने। ठीक है, सेल्यूकस निकेटर ने अपना राजदूत यानी कि मेगस्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था और वहां पर दोस्तों इन्होंने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की थी। ठीक है, इतना आपको याद हो गया, तो दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो समय भले ही ज़्यादा लग जाए, ठीक है, लेकिन आपका जो प्रश्न है वो क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। ये 50 प्रश्न आपने देख लिए तो आपको किसी बुक में या आ, किसी भी क्लास के अंदर आपको मौर्य साम्राज्य से संबंधित कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो आप साथ में अगर चाहें तो पूरे भारतवर्ष में जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं आयोजित होती है उनमें दोस्तों मौर्य मौर्य काल है वो महत्वपूर्ण स्थान रखता है। तो दोस्तों चाहे आप कोई सी भी एग्जाम दे लेना, उनमें से दोस्तों मौर्य काल में से प्रश्न आपके पास में जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। सेकंड नंबर प्रश्न है, मौर्य काल की जानकारी निम्नलिखित ग्रंथों में से नहीं मिलती है। तो कौन से ग्रंथों में से मौर्य काल की अपने को जानकारी है वो नहीं मिलती है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अर्थशास्त्र, मुद्रा राक्षस, दीपवंश, महावंश और तूतीनामा, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों तूतीनामा। चार नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो मौर्य काल की जानकारी अपने को कौन-कौन से ग्रंथों में मिलती है? अर्थशास्त्र में मिलती है, मुद्रा राक्षस में मिलती है और दीपवंश महाकाव्य में। ये तीनों ग्रंथों के नाम है वो आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है, अपनी प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए अशोक ने जिन आचारों की संहिता प्रस्तुत की उनके अभिलेखों में क्या कहा गया है? दोबारा देखो ये प्रश्न को, अपनी प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए अशोक ने जिन आचारों की संहिता प्रस्तुत की उसे अभिलेखों में क्या कहा जाता है? यानी कि उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है दोस्तों धम्म, ठीक है। आप सभी को पता है कि, अ, अशोक ने धम्म की, उम, धम्म की नीति अपनाई थी, ठीक है। तो दोस्तों ये धम्म इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखो बे-, अशोक ने क्या किया था कि, अ, भेरी घोष को, अ, भेरी घोष के स्थान पर, ठीक है, भेरी घोष के स्थान पर दोस्तों धम्म घोष को अपनाया था, यानी कि धम्म विजय को अपनाया था, ठीक है। ये कलिंग युद्ध के बाद में ऐसा किया था इसने, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, किस ग्रंथ में हमें पाटलिपुत्र के नगरीय प्रशासन का वर्णन मिलता है? किस ग्रंथ से हमें पाटलिपुत्र के नगरीय प्रशासन का वर्णन मिलता है? तो दोस्तों देखो क्या है इसमें, तो इंडिका, ठीक है, इंडिका में अपने को क्या मिलता है कि पाटलिपुत्र का जो नगरीय प्रशासन था उसकी अपने को जानकारी मिलती है। और इंडिका पुस्तक के, अ, जो रचनाकार कौन है, तो मैंने आपको बताया था दोस्तों कौन है, मेगस्थनीज, जो सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे, ठीक है। नेक्स्ट है पाँच नंबर प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य वृद्धावस्था में जैन साधु भद्रबाहु के साथ तपस्या करने किस स्थान पर चला गया था? तो दोस्तों किस स्थान पर चला गया था चंद्रगुप्त मौर्य? तो श्रवण बेलगोला जो कर्नाटक में है, ठीक है, वहां पर चले गए थे दोस्तों ये चंद्रगुप्त मौर्य। दोस्तों ये इन्होंने जैन धर्म स्वीकार किया था और ये तपस्या करने के लिए श्रवण बेलगोला चले गए थे अपना राज्य छोड़कर, ठीक है।
साधु बनकर चले गए थे। सिक्स नंबर प्रश्न है, अशोक के अभिलेखों में निम्न में से कौन सी लिपियाँ प्रयुक्त हुई है? अशोक के अभिलेखों में निम्न में से कौन सी लिपियाँ हैं वो प्रयुक्त हुई है, वो अपने को इसमें बताना है। तो देखो इसका इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ कि ब्राह्मी, खरोष्ठी और अरामाइक व ग्रीक, ठीक है, ये चारों भाषाएँ हैं, ठीक है, ये चारों भाषाएँ हैं, ये दोस्तों अशोक के अभिलेखों की लिपियाँ हैं, ठीक है, अरामाइक, ग्रीक, खरोष्ठी और ब्राह्मी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। सात नंबर प्रश्न है, अशोक ने अपने अभिषेक के बीसवें वर्ष किस स्थान की यात्रा की जहां का ग्राम मुक्त कर <coughs> सॉरी ग्राम कर मुक्त घोषित कर केवल एक बटा भाग लेने की घोषणा की थी? तो दोस्तों पहले एक बटा चार था, उसको एक बटा आठ किया गया था, ठीक है। तो ये अपने को बताना है कि ये कहाँ पर, कौन से स्थान पर की गई थी, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है लुम्बिनी में, ठीक है। लुम्बिनी में अशोक ने अपने अभिषेक के बीसवें वर्ष के दौरान दोस्तों वहाँ पर कर है वो एक बटा आठ कर दिया गया था, जो पहले एक बटा चार था। आठ नंबर प्रश्न है, किस मौर्य शासक ने सॉरी किस मौर्य शासक की उसके सेनापति द्वारा हत्या कर दी गई थी? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था कि जैन सॉरी मौर्य साम्राज्य का जो अंतिम शासक था वो कौन था? तो वो था दोस्तों बृहद्रथ, ठीक है। और बृहद्रथ की हत्या है वो किसने की थी? तो पुष्यमित्र शुंग ने, ठीक है, पुष्यमित्र शुंग, इन्होंने दोस्तों बृहद्रथ की हत्या कर दी थी और ये इनके सेनापति थे दोस्तों। पुष्यमित्र शुंग है वो बृहद्रथ के सेनापति थे, ठीक है। और मौर्य वंश के बाद में शुंग वंश की स्थापना हो जाती है। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नाइन नंबर प्रश्न है, अशोक के समय पाटलिपुत्र में कौन सी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था? तो दोस्तों मैं आपको इसमें एक ट्रिक बता देता हूं, वो आपको याद रखनी है। तो दोस्तों ट्रिक है ए का ए क, ठीक है, अका अक। अब देखो ऐसे हो गया अपने अजात शत्रु, याद रखना अजात शत्रु, ठीक है। का से हो गया अपने काला शोक, ठीक है, ये नाम एक ही है, ठीक है, काला शोक। और ऐसे हो जाएगा अशोक, ठीक है, और कैसे हो जाएगा कनिष्क, ठीक है, ये चार बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी। पहली हुई थी अजात शत्रु के टाइम में, दूसरी हुई थी कालाशोक के टाइम में, और तीसरी हुई थी अशोक के टाइम में, और चौथी हुई थी कनिष्क के टाइम में। ठीक है, तो दोस्तों समझ में आ गया आपको, अका अख आपको याद रखना है, ये ट्रिक है। तो इस प्रश्न में देखो क्या पूछा गया है कि बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में अशोक के समय कौन सी हुई थी? तो पहली अजातशत्रु, दूसरी कालाशोक, तीसरी अशोक। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा। देखो जल्दीबाजी मत करना, यहाँ पे एक एक लाइन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपने 50 क्वेश्चन देख लिए हैं तो दोस्तों आपका जो ये टॉपिक है मौर्य साम्राज्य का ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, देखो मौर्य काल में प्रचलित विनिमय का माध्यम कौन सा सिक्का था? तो यहाँ पे क्या पूछा गया है कि मौर्य काल में जो प्रचलित विनिमय यानी कि एक दूसरे को जो देते थे, ठीक है, उसका जो माध्यम था वो कौन सा सिक्का था? तो वो था दोस्तों पण। क्या कहते थे सिक्के को? पण कहते थे। ठीक है, याद रखना, पण, मौर्य काल में पण कहते थे। नेक्स्ट है ग्यारहवां नंबर का प्रश्न है, अशोक के किस शिलालेख में कलिंग नरसंहार का वर्णन मिलता है? ठीक है, तो दोस्तों कौन से शिलालेख में मिलता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा देखो तेरहवें शिलालेख में। ठीक है, देखो तेरहवें अभिलेख या तेरहवें शिलालेख में क्या है दोस्तों, ये तेरहवां शिलालेख है, ये सबसे महत्वपूर्ण अभिलेख है। ठीक है, इसमें कलिंग विजय, ठीक है, कलिंग विजय, अशोक का जो हृदय परिवर्तन हुआ था, ठीक है, और बौद्ध धर्म अपनाने की जो सूचना मिलती है, ठीक है, ये जानकारी है ये तेरहवें शिलालेख में अपने को प्राप्त होती है। ठीक है, तो जो कलिंग नरसंहार का जो उल्लेख है वो तेरहवें शिलालेख में इसका वर्णन मिलता है। ठीक है, बारह नंबर का प्रश्न है, अशोक के किस अभिलेख में चोल, पांडे, केरल पुत्र और सत्य पुत्रों का अपने पड़ोसियों या पड़ोसी के रूप में उल्लेख है? तो दोस्तों यहाँ पे क्या पूछा गया है आपको ये देखना है। ठीक है, तो दोस्तों देखो इसमें अशोक के किस अभिलेख में चोल, पांडे, केरल पुत्र और सत्य पुत्रों का अपने पड़ोसी के रूप में, यानी कि उस समय जो शासक थे, ठीक है, यानी कि अशोक के समय जो अड़ोस पड़ोस में जो शासक थे, ठीक है, उनकी जानकारी है वो अपने को कौन से अभिलेख में प्राप्त होती है। ठीक है, तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है द्वितीय अभिलेख या द्वितीय शिलालेख में अपने को ये प्राप्त होता है जानकारी। ठीक है, नेक्स्ट है किस प्राचीन ग्रंथ में विवरण दिया गया है कि भारत में दास प्रथा नहीं थी? ठीक है, तो ये दास प्रथा है ये नहीं थी भारत में, ये कौन से प्राचीन ग्रंथ में इसका विवरण मिलता है? ठीक है, यानी कि दास प्रथा आप समझ गए होंगे कि दास मतलब राजा महाराजा के जो दास वगैरह रहते थे ना, जो उनके वहाँ काम वाम करते थे, जैसे दासी होती थी, ठीक है, सेवा पानी करने के लिए, ऐसे ही दास प्रथा, यानी कि जो मजदूर, बंधक मजदूर आप समझते होंगे वो वाली, ठीक है, तो ये प्रथा नहीं थी भारत में। तो इसकी जो जानकारी है वो अपने को किस में मिलती है? तो इंडिका, ठीक है, जो मौर्य प्रशासन की दोस्तों अधिकतर जानकारी है वो इंडिका पुस्तक में ही मिलती है। और मैंने आपको पहले बता चुका हूँ, मैंने आपको पहले बताया है कि इंडिका पुस्तक के लेखक हैं वो मेगस्थनीज हैं, और मेगस्थनीज हैं ये सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे और चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत आए थे। ठीक है, दो नंबर ऑप्शन इसका सही उत्तर। चौदह नंबर का प्रश्न है, मौर्य सम्राट अशोक का नाम किस अभिलेख में पाया गया है? दोस्तों दो अभिलेख ऐसे हैं जिनमें अशोक का नाम है वो अशोक मिलता है। ठीक है, तो मैं आपको वो अभिलेख बता देता हूँ। वैसे तो दोस्तों चार है, लेकिन इसमें दो ही अधिकतर पूछे जाते हैं। ठीक है, तो मैं आपको इसमें बता देता हूँ। तो देखो चारों के नाम ही बता देता हूँ, छोड़ो आप चारों का नाम आपको याद रखना है, इसमें आपको दो दिए गए हैं। ठीक है, तो एक तो हो गया दोस्तों मास्की और गुर्जरा, मास्की और गुर्जरा, ये दो अभिलेख ऐसे हैं जिनमें अशोक का नाम अशोक मिलता है। इस प्रश्न का उत्तर तो हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन। ठीक है, और इसके अलावा दो और अभिलेख हैं जिनमें अशोक का नाम अशोक मिलता है। तो देखो कौन कौन से हैं, एक तो है दोस्तों नेतुर, ठीक है, याद रखना नेतुर, और एक है दोस्तों उदयगोलम। ठीक है, ये चार अभिलेख ऐसे हैं जिसमें अशोक का नाम अशोक मिलता है। ठीक है, देखो मास्की, गुजरा, नेरतुर और उदयगोलम, ये चार अभिलेख आपको नाम याद रखने हैं। ठीक है, तो एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न है, सेल्यूकस ने किस राजदूत को चंद्रगुप्त के दरबार में भेजा था? सेल्यूकस ने किस राजदूत को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था? तो मैंने आपको बताया था मेगस्थनीज, जिन्होंने इंडिका पुस्तक लिखी थी। एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, इसमें देखो दोस्तों क्या पूछा गया है कि सुमेलित करना है। ठीक है, देखो ये कौन सा जो स्तंभ लेख है वो कहाँ पर है वो अपने को बताना है। तो देखो सांची का लघु स्तंभ लेख है ये दोस्तों कहाँ पर है? नेपाल में। यहाँ पे लघु स्तंभ लेख पूछा गया है। ठीक है, सारनाथ लघु स्तंभ लेख ये दोस्तों इलाहाबाद में है और कौशाम्बी लघु स्तंभ लेख ये वाराणसी में है और रुम्मिनदेई लघु स्तंभ लेख ये दोस्तों रायसेन में है, ठीक है। तो ये चारों के चारों सही सुमेलित हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए बी सी डी, यानी कि एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह नंबर का प्रश्न है, भारतीय इतिहास में वह पहला शासक कौन था जिसने राजनीतिक जीवन में हिंसा का त्याग, सॉरी, हिंसा के त्याग का सिद्धांत सामने रखा? देखो, भारतीय इतिहास में वह पहला शासक कौन था जिसने राजनीतिक जीवन में हिंसा के त्याग का सिद्धांत सामने रखा? तो कौन था वो? तो दोस्तों सबको पता है, अशोक था दोस्तों। कलिंग युद्ध के बाद में दोस्तों इन्होंने हिंसा का त्याग कर दिया था। तीन नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अठारह नंबर प्रश्न है, बिंदुसार के समय तक्षशिला में विद्रोह हुआ, उसे दबाने के लिए बिंदुसार ने किसको भेजा था? तो किसको भेजा था? तो सीधा सा सम है दोस्तों, अशोक को भेजा था, ठीक है। किसको भेजा था? अशोक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में कृषि विभाग के अध्यक्ष को कहा जाता था। तो कृषि विभाग का जो अध्यक्ष था उसको क्या कहा जाता था मौर्य काल में, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान? तो दोस्तों सीता अध्यक्ष कहा जाता था। क्या कहा जाता था? सीता अध्यक्ष। दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीस नंबर प्रश्न है, अमित्रघात के नाम से कौन सा मौर्य शासक जाना जाता है? ठीक है, तो अमित्रघात यानी कि दोस्तों शत्रु का विनाशक के नाम से कौन से शासक को जाना जाता है? तो वो जाना जाता है दोस्तों बिंदुसार। ठीक है, ऐसा समझ में नहीं आता, बिंदुसार ने ऐसा कुछ किया भी नहीं था दोस्तों, ठीक है, जिसकी वजह से इनको शत्रु का विनाशक के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, अमित्रघात के नाम से। तो इसका दो नंबर का ऑप्शन आपको याद रखना है बिंदुसार। ठीक है, नेक्स्ट है इक्कीस नंबर प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के किस शासक को पराजित किया था? तो नंद वंश के उस शासक का नाम अपने को बताना है जिस शासक को चंद्रगुप्त मौर्य ने परास्त करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी, तो वो थे दोस्तों घनानंद। कौन थे? घनानंद। ठीक है, तो दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। बाईस नंबर प्रश्न है, निम्न में से मौर्य काल का मुख्यतः कौन सा भूमि कर था? निम्नलिखित में से मौर्य काल का मुख्यतः कौन सा भूमि कर था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भूमि कर कौन सा था? तो वो था दोस्तों इसमें भाग। ठीक है, याद रखना, एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। तेईस नंबर प्रश्न है, प्रांतीय शासन का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। प्रांतीय शासन का सर्वप्रथम उल्लेख है वो दोस्तों मौर्य काल में मिलता है। ठीक है, किसमें मिलता है? मौर्य काल में इसका उल्लेख मिलता है।
चौबीस नंबर प्रश्न है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र का प्रमुख विषय क्या था? यहाँ पे दोस्तों एक पुस्तक है जिसका नाम है अर्थशास्त्र, और उस पुस्तक के रचनाकार कौन है? कौटिल्य, ठीक है। और कौटिल्य की इस पुस्तक का जो मुख्य विषय है वो क्या है? तो इसका था, देखो अर्थशास्त्र एक राजनीति विज्ञान के बारे में इसको जानकारी मिलती है, ठीक है, यानी कि राजनीति इसका मुख्य विषय था, ठीक है। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष में किस राज्य पर आक्रमण किया जिसमें भयंकर नरसंहार हुआ? तो आप सभी को पता है कि वो कौन सा था, तो कलिंग युद्ध, ठीक है, कौन सा था? कलिंग युद्ध हुआ था दोस्तों, ठीक है। देखो इनका जो राज्यारोहण हुआ था वो हुआ था दोस्तों औपचारिक, अगर राज्याभिषेक की मैं बात करूं तो 269 ईस्वी पूर्व, ठीक है, 269 ईस्वी पूर्व, ठीक है। और वैसे दोस्तों इनका जो कार्यकाल है वो दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व माना जाता है, ठीक है। और दोस्तों अगर एक्चुअल यानी कि औपचारिक राज्याभिषेक की अगर अपन बात करें तो 269 ईस्वी पूर्व इनका जो औपचारिक राज्याभिषेक हुआ था, इसके आठ वर्ष बाद में, ठीक है, इनके आठ वर्ष बाद में मतलब इसमें से घटा दो आठ वर्ष तो कितना हो जाएगा, दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व है। ये उस समय दोस्तों ये कलिंग युद्ध हुआ था जिसमें भयंकर नरसंहार हुआ था, ठीक है। तो ये आपको याद में याद रखना है। और इस युद्ध की जो जानकारी है वो अशोक के तेरहवें शिलालेख में मिलती है। तो तीन नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। छब्बीस नंबर प्रश्न है, सर्वप्रथम किस सम्राट ने जियो और जीने दो का पाठ पढ़ाया? तो जियो और जीने दो का जो पाठ है वो किसने पढ़ाया था? तो वो पढ़ाया था दोस्तों सम्राट अशोक ने। याद रखना, दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर प्रश्न है, अशोक के ज्यादातर अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? ठीक है, अशोक के जो ज्यादातर अभिलेख हैं वो किस लिपि में लिखे गए हैं? तो वो लिखे गए हैं दोस्तों ब्राह्मी लिपि में, ठीक है, ब्राह्मी लिपि में। एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देखो सुदर्शन झील का निर्माण किसके शासनकाल में करवाया गया था? तो दोस्तों देखो इस सुदर्शन झील का जो पुनर्निर्माण है वो स्कंदगुप्त ने करवाया था। किसने? स्कंद गुप्त ने इस झील का पुनर्निर्माण करवाया था। लेकिन इस झील का निर्माण है वो किसने करवाया था? भाई दोबारा निर्माण तो करवा दिया स्कंदगुप्त ने, लेकिन पहले निर्माण यानी कि इसका जो निर्माण है वो करवाया किसने था? तो वो करवाया था दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है। तो दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा।
उनतीस नंबर प्रश्न है, अशोक ने श्रीलंका में बौद्ध प्रचार हेतु किसको भेजा था? तो किसको भेजा था? तो दोस्तों पुत्र और पुत्री जिसका नाम था महेंद्र एवं संघमित्रा। संघमित्रा इनकी पुत्री थी और महेंद्र इनके पुत्र थे। तो एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। तीस नंबर प्रश्न है, मौर्यकालीन मुद्राओं में से नहीं है। मौर्यकालीन मुद्राओं में से, यानी कि मौर्य काल के समय जो जो मुद्रा चलती थी उनमें से एक नहीं है, ये चार ऑप्शन में से, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रुपया। रुपया है ये मौर्य काल में नहीं चलता था। देखो क्या क्या चलता था, काकनी, मासक, पण और करसापण, ठीक है, ये तीन मुद्रा चलती थी मौर्य काल में, चार, ठीक है, याद रखना। मौर्यकालिक, मौर्यकालीन प्रमुख बंदरगाहों में से नहीं था। तो मौर्यकालीन प्रमुख बंदरगाहों में से क्या नहीं था? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो ग्वादर, ठीक है, ग्वादर इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना ग्वादर है ये मौर्यकालीन प्रमुख बंदरगाहों में से नहीं था। तो मौर्य काल के प्रमुख बंदरगाह कौन कौन से थे? सोपारा, ताम्रलिप्ति, भृगुकच्छ, ठीक है, ये तीन थे, ये मौर्य काल के प्रमुख बंदरगाह थे, याद रखना है आपको। बत्तीस नंबर प्रश्न है, मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य वंश की जो स्थापना है वो किसने की थी वो अपने को इसमें बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य ने। आप सभी को पता भी होगा, बिल्कुल ईजी है। नेक्स्ट तैंतीस नंबर प्रश्न है, चाणक्य या कौटिल्य नाम के बुद्धिमान व्यक्ति ने मुख्यतः किस मौर्य सम्राट की सहायता की थी? तो किस मौर्य सम्राट की सहायता की थी किसने? चाणक्य या कौटिल्य ने, सबको पता है दोस्तों। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है चंद्रगुप्त मौर्य की, ठीक है, दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। चाणक्य की पुस्तक का नाम बताइए। तो दोस्तों चाणक्य की पुस्तक का नाम क्या है? तो अर्थशास्त्र है वो दोस्तों चाणक्य की पुस्तक का नाम है, जिसको अपन चाणक्य को दोस्तों कौटिल्य भी बोल सकते हैं, विष्णुगुप्त भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अर्थशास्त्र, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर मेरे साथ में चलते रहे तो जैसे जैसे जो जो टॉपिक है, ठीक है, जैसे गुप्त काल हुआ, ठीक है, मौर्य काल हुआ, मौर्य काल का जो प्रशासन है, इनके मैं अलग-अलग जो विभिन्न एग्जामों में यानी कि पूरे भारतवर्ष में जितनी भी एग्जाम हुई है उनमें जो प्रश्न पूछे गए हैं वो प्रश्न दोस्तों मैं आपको इसमें करवाऊंगा। ये सीरीज है, ये रोजाना आप चलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को, ठीक है। देखो 35 नंबर प्रश्न है, इतिहास में ऐसा पहला शासक जिसने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की है।
इतिहास में अपने को ऐसा पहला शासक बताना है जिसने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की है, तो क्या नाम है उनका? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही उत्तर है वो है अशोक, ठीक है, दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। छत्तीस नंबर प्रश्न है, सम्राट अशोक के ज़्यादातर अभिलेख किस भाषा में मिले हैं? तो किस भाषा में मिले हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों किस भाषा में? तो मैंने आपको बताया दोस्तों, देखो सबसे ज़्यादा जो भाषा में मिले हैं वो ब्राह्मी, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन में देखो ब्राह्मी आपको नहीं दिख रहा होगा, ठीक है, तो दूसरे नंबर पे प्राकृत, ठीक है, तो दो नंबर का ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। सैंतीस नंबर प्रश्न है, सम्राट अशोक के शाहबाजगढ़ी व मानसेहरा मनसेहरा अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो ये दो अभिलेख हैं, शाहबाजगढ़ी व मनसेहरा अभिलेख हैं, वो कौन सी लिपि में लिखे गए हैं? तो वो खरोष्ठी लिपि में लिखे गए हैं, ठीक है, तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, तक्षशिला व लगमान से मिले अशोक के अभिलेख किस लिपि में मिले हैं? तक्षशिला व लगमान से मिले अशोक के अभिलेख है वो कौन सी लिपि में लिखे गए हैं? तो ये दोस्तों अरामाइक, ठीक है, अरामाइक लिपि में लिखे गए हैं, याद रखना है आपको। उनचालीस नंबर प्रश्न है, कलिंग युद्ध पश्चात सम्राट अशोक ने क्या निश्चय किया था? तो दोस्तों क्या निश्चय किया था? इन्होंने निश्चय किया था कि मैं भविष्य में कभी युद्ध नहीं करूंगा, ठीक है, तो एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, भविष्य में कभी युद्ध नहीं करूंगा। चालीस नंबर प्रश्न है, सम्राट अशोक, सर्वप्रथम सम्राट अशोक ने अभिलेखों को पढ़ने में, अभिलेखों को पढ़ने में किस विद्वान को कब सफलता हासिल की मिली? ठीक है, तो दोस्तों एक जेम्स प्रिंसेप थे, ठीक है, और दोस्तों आप सभी को पता है कि जयपुर में इनका एक शिलालेख है बैराट में, ठीक है, उनको पढ़ा था दोस्तों किसने? जेम्स प्रिंसेप ने। कब? तो अठारह ईस्वी में सर्वप्रथम पढ़ने में सफलता प्राप्त की थी। तो दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना जेम्स प्रिंसेप अठारह ईस्वी में। इकतालीस नंबर प्रश्न है, सारनाथ स्तंभ के चक्र में कितनी तिलियां होती है? तो आप सभी को पता है कि भारत का जो झंडा है उसमें भी दोस्तों सारनाथ स्तंभ लगा हुआ है, तो उसमें 24 तिलियां हैं, ठीक है, ए नंबर सॉरी दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। बयालीस नंबर प्रश्न है, सारनाथ स्तंभ जिसे अशोक स्तंभ भी कहते हैं, ठीक है, में और कौन से पशुओं की आकृति उत्कीर्ण है? यानी कि सारनाथ स्तंभ को दोस्तों सबको पता है कि अशोक स्तंभ भी कहते हैं, उस स्तंभ के अंदर कौन कौन से पशुओं की आकृति उत्कीर्ण है वो अपने को इसमें बताना है, ठीक है। तो दोस्तों चार पशुओं की उसमें आकृति अंकित है। कौन कौन से हैं? हाथी, अश्व, बैल और सिंह है, ठीक है। ये चार, ये चार आकृतियां ऐसी हैं, हैं जो अशोक स्तंभ में उत्कीर्ण है, ठीक है। तो हाथी, अश्व, बैल और सिंह है, ठीक है। तो याद रखना ए और डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, यानी कि चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। तियालीस नंबर प्रश्न है, मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के राजनीतिक गुरु और प्रधानमंत्री का नाम अपने को इसमें बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों, सबको पता है क्या नाम है, तो बिल्कुल सही उत्तर है इसका कौन? विष्णुगुप्त, जिसको अपन कौटिल्य, चाणक्य कुछ भी बोल सकते हैं। तीन नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। अब देखो यहाँ पे सुमेलित करना है, एक तरफ पुस्तक है और दूसरी तरफ रचयिता है। तो देखो मैंने आपको बताया था मेगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की थी, तो ये हो गया इधर, ठीक है। अब यहाँ पे अर्थशास्त्र, तो दोस्तों अर्थशास्त्र की जो रचना है वो किसने की थी? तो कौटिल्य ने की थी, सबको पता है कौटिल्य, ठीक है। और मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस की रचना की थी दोस्तों किसने? विशाख दत्त ने, ठीक है। और परिशिष्ट पर, परवन, परिशिष्ट परवन की रचना है वो हेमचंद्र ने की थी, ठीक है। तो इस प्रश्न का <coughs> राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा दोस्तों डी सी बी ए, ठीक है, डी सी बी ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस शासक को शत्रु का संहारक कहा जाता है? तो शत्रु का संहारक है वो किसको कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही उत्तर है इसका वो है, मैंने आपको बताया था शत्रु का विनाशक या संहारक, ठीक है, कौन से शासक को कहा जाता है? तो बिंदुसार को कहा जाता है। दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। पुराणों में अशोक का नाम मिलता है, तो पुराणों के अंदर जो अशोक का नाम है वो क्या मिलता है? तो वो मिलता है दोस्तों अशोकवर्धन। याद रखना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कभी प्रियदर्शनी मत कर देना, सम्राट अशोक मौर्य मत कर देना। पुराणों के अंदर अशोक का नाम है वो अशोकवर्धन मिलता है। चार नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, दिव्यावदान के अनुसार अशोक को बौद्ध धर्म में किसने दीक्षित किया था? दिव्यावदान के दौरान या दिव्यावदान के अनुसार अशोक को बौद्ध धर्म में किसने दीक्षित किया था? तो दोस्तों उपगुप्त, ठीक है, उपगुप्त ने बौद्ध धर्म की शिक्षा दी थी या दीक्षा दी थी किसको? अशोक को, ठीक है। याद रखना, प्रश्न पूछा जा सकता है कि अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा किसने दी थी? तो दोस्तों उपगुप्त ने, ठीक है, ये याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उपगुप्त।
अड़तालीस नंबर प्रश्न है, श्रवण बेलगोला स्थित है। तो दोस्तों श्रवण बेलगोला है वो कर्नाटक में स्थित है, मैंने आपको शुरू में बताया था। 49 नंबर प्रश्न है, अशोक के शासनकाल में आयोजित बौद्ध संगीति का अध्यक्ष कौन था? तो देखो तीसरी बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी अशोक के समय, ठीक है, और उसका अध्यक्ष है वो दोस्तों मोगलीपुत्र तिस, ठीक है, मोगलीपुत्र तिस ये इसका अध्यक्ष था इस बौद्ध संगीति का। कौन से नंबर की थी ये? तीसरे नंबर की बौद्ध संगीति थी। पचास नंबर का प्रश्न है, बिंदुसार का पुत्र था। तो दोस्तों बिंदुसार का पुत्र है वो कौन था? सॉरी, बिंदुसार है वो पुत्र था, किसका पुत्र था बिंदुसार? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों बिंदुसार है वो चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था, ठीक है, याद रखना दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और एक चीज़ मैं आपको इसमें और बता देता हूँ कि चंद्रगुप्त मौर्य की एक पत्नी और थी जिसका नाम था हेलेना, ठीक है, हेलेना से विवाह किया था। तो परीक्षा में प्रश्न ऐसे भी पूछ ले कि भारतीय इतिहास का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विवाह है वो किसने किया था? अंतर्राष्ट्रीय विवाह की बात कर रहा हूँ, अपने शिखर धवन ने ऑस्ट्रेलिया में की है शादी, ठीक है, ये अब करने लग गए, पहले नहीं करते थे। तो पहले भारतीय इतिहास में जो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विवाह है वो चंद्रगुप्त मौर्य व हेलन, जो हेलना थी, ठीक है, जो सेल्यूकस निकेटर की पुत्री थी ये, उसके साथ में दोस्तों विवाह किया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ठीक है, आज के लिए दोस्तों इतना काफ़ी, अपना मौर्य काल है वो कंप्लीट हो चुका है। कल अपन गुप्त वंश के बारे में इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो विभिन्न एग्जामों में पूछे गए हैं वो मैं कल आपको बताऊंगा। तो दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को जो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।